Hi friends, this is Ashwani Kumar Avasthi, you watching my YouTube channel Ashvani Avasthi. आज की वीडियो में बात करने वाले हैं 25 मोस्ट Important Question के बारे में जो कि आपके एग्जामिनेशन में आए हुए हैं और ये 6 मार्च 2021 के सेट 2 के रूप में मैं आपके सामने लाया हूं, जो कि टोटल क्वेश्चन हिंदी में मैंने बनाए हैं। इन क्वेश्चन को अगर आप ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पास भी होते हैं और आप मुझे अगर सेंड करना चाहें तो मेरे ईमेल आईडी जो कि आपके स्क्रीन पर विजिबल हो रही है Ashwani Avasthi email eleven at the rate Gmail dot com पर सेंड कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन से आप लोग जैसे बेनिफिट उठा रहे हैं वैसे आने वाले स्टूडेंट्स भी बेनिफिट उठाते रहेंगे और उनको भी इस क्वेश्चन का बेनिफिट मिलता रहेगा। ये क्वेश्चन जो 25 क्वेश्चन मुझे भेजे उनके लिए मैं थैंकफुल हूं उन स्टूडेंट्स का जिन्होंने मुझे भेजे हैं। उनके नाम है आपके अजय सिंह और ज्ञानदीप। इन दोनों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा जिसमें उन्होंने इतने क्वेश्चन के मुझे हेल्प की और मुझे ये क्वेश्चंस भेजे हैं। इसके साथ अगर आप वीडियो पर नए हैं तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें जिससे आप पा सकें मेरी वीडियो सबसे पहले। ट्रिपल सी की और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन के लिए नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है ट्रिपल सी इंपॉर्टेंट वीडियोस का, वहां से आप वॉच कर सकते हैं। इसके अलावा एंड स्क्रीन में भी आपको ट्रिपल सी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी ट्रिपल सी इंपॉर्टेंट के नाम से, आप उसको भी वॉच कर सकते हैं और देख सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़े, उसमें पहला क्वेश्चन जो आपका सामने आता है, निम्नलिखित में कौन सा पूर्ण वैध द्वैध का उदाहरण है? या पूर्ण जो ये वर्डिंग जो है वो बेसिकली लैंग्वेज चेंज करने के कारण चेंज हो गई है, इसको फुल डुप्लेक्स कहा जाता है अंग्रेजी में। और इसके लिए अगर हम बात करें तो फुल डुप्लेक्स का मतलब है कि कम्युनिकेशन चैनल में फुल डुप्लेक्स का मतलब साफ है जहां दोनों साइड से कम्युनिकेशन हो सकता है। तो मोबाइल फोन एक ऐसा एग्जांपल है जिसमें दोनों साइड से कम्युनिकेशन हो पाएगा। ये वॉकी टाइप की में एक ही साइड से होता है, रेडियो में एक ही रेडियो की तरफ से बोला जाएगा, दूसरी तरफ से नहीं हो सकता। तो यहां पर इसका राइट आंसर जो होगा वो ए हो जाएगा आपका मोबाइल फोन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लिब्रे ऑफिस राइटर में बनाई गई फाइल का डिफॉल्ट नाम क्या है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में जो फाइल बनाई जाती है उसका डिफॉल्ट नेम जो होता है वो अनटाइटल वन होता है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट डाउन जरूर करते चलिएगा और क्वेश्चन एंड आंसर उसका लिखते चलिएगा जिसमें आपको पेपर में आसानी रहे। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं। यहाँ ट्विटर की बात की गई है। ट्विटर क्या है? तो एक सोशल मीडिया साइट है आपकी। ट्विटर का नाम अगर हम बात जानते हैं, अधिकतर लोग इसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से जान चुके होंगे क्योंकि ट्विटर आजकल बहुत फेमस हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन, यहाँ पर इसका राइट आंसर डी होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्पाइडर क्या है? स्पाइडर की अगर हम बात करें, it is a program of search engine. ये एक सर्च इंजन के प्रोग्राम के रूप में यूज किया जाता है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ये सर्च इंजन का एक प्रोग्राम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, राइटर में नई फाइल खोलने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है। ये एक यूनिक क्वेश्चन प्रोवाइड कराया गया है। बेसिकली अगर देखा जाए तो ये ट्रिकी क्वेश्चन के रूप में सामने आया है। कंट्रोल एफ आप जानते हैं फाइंड के लिए होता है, कंट्रोल शिफ्ट एफ जो होता है फॉन्ट के लिए यूज किया जाता है। शिफ्ट एफ से आप सिर्फ कैपिटल एफ टाइप कर सकते हैं और यहां पर लास्ट ऑप्शन जो बचता है ऑल्ट एफ, यही उसकी शॉर्ट की है। एक नई फाइल को खोलने के लिए ऑल्ट एफ का यूज करते हैं। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा राइट आंसर के रूप में। उपयोगकर्ता नाम और domain name at the rate symbol से अलग किए गए हैं या अलग किए जाते हैं, तो बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि आपको पता है यूजर नेम जो होता है वो आगे का पोर्शन होता है और एट the rate के बाद जो पोर्शन आता है वो डोमेन नेम कहलाता है और वो एट the rate symbol से ही अलग या जोड़े जाते हैं। तो अगर मैं एग्जांपल देना चाहूं तो अश्विनी कुमार अवस्थी या Ashwani Avasthi eleven at the rate Gmail dot com में, जैसे कि अभी मैंने आपको ईमेल आईडी बताई, उसमें अश्विनी अवस्थी इलेवन एक यूजर नेम के रूप में है और gmail.com एक डोमेन नेम के रूप में है, जिसमें एट the rate symbol दोनों को जोड़ता है। तो इसका राइट आंसर जो होगा ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, प्रस्तुति डिजाइन एक स्लाइड के लिए प्रारूप और लेआउट को नियंत्रित करता है, जिसे आमतौर पर प्लेस होल्डर कहते हैं। बेसिकली इस प्रेजेंटेशन में जो भी टेक्स्ट कंटेन कर रहे हैं वो एक प्लेस होल्डर कहलाता है, यानी प्लेस होल्डर एक प्लेस है जहां पर आपको टेक्स्ट कंटेन करना होता है इन अ प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन का लेआउट चेंज करने का भी काम या लेआउट को डिजाइन जो दिया जाता है वो भी आपके प्लेस होल्डर के माध्यम से ही दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर ट्रू हो जाएगा आपका। नेक्स्ट आता है, संदेश भेजने के लिए एसएमटीपी का उपयोग किया जाता है। बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म होता है, इसके द्वारा ही संदेश भेजे जाते हैं। तो बिल्कुल ट्रू आंसर हो जाएगा इसका, राइट आंसर ए हो जाएगा। क्या इंप्रेस में हाइपरलिंक के माध्यम से वेब पेज पहुंचाया जा सकता है? तो बिल्कुल ट्रू है आपका। इंप्रेस में आप हाइपरलिंक क्रिएट कर सकते हैं जिससे आप किसी भी वेब पेज पर पहुंच सकते हैं। तो ये बिल्कुल ट्रू आंसर हो जाएगा आपका, इसका राइट आंसर ट्रू हो जाएगा। ट्रिपल सी के ट्रू एंड फॉल्स को डील करने के लिए मैंने एक इंपॉर्टेंट ट्रिक वीडियो बनाई है, ट्रिकी वीडियो बनाई है, उसको अगर आप वॉच करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। इसके साथ साथ आप एंड स्क्रीन पर भी उस वीडियो को देख सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है और बहुत अच्छी वीडियो मैंने उसको फॉर्म किया है, क्योंकि उसमें जो मुझे इतने साल के अनुभव ने मुझे जो बताया ट्रिपल सी के ट्रू एंड फॉल्स के रिगार्डिंग, वो मैंने वहां पर आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आप ट्रिपल सी में पास आउट होना चाहते हैं पहली बार में तो उस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्या हम एक ईमेल आईडी में अधिकतम 320 वर्णों यानी करेक्टर का उपयोग कर सकते हैं? तो बिल्कुल ट्रू है आपका। एक ईमेल आईडी में मैक्सिमम 320 करेक्टर ही यूटिलाइज किए सकते हैं। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट, दो लाइन के बीच क्या प्रयोग किया जाता है? तो दो लाइन के बीच में हम ब्रिज का प्रयोग करते हैं, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। आप ब्रिज का प्रयोग करते हैं दो लाइन के बीच में।
नेक्स्ट आता है, निम्न कौन सा प्रोटोकॉल एक पीसी से दूसरे पीसी में ले जाने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो अगर कोई डेटा ट्रांसफर करते हैं एक पीसी से दूसरे पीसी में किसी प्रोटोकॉल के माध्यम से, तो उसको एफटीपी यानी फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ए हो जाएगा, एफटीपी। नेक्स्ट आता है, बीसीसी का उपयोग कहां किया जाता है? बीसीसी का फुल फॉर्म होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, जो कि हम ईमेल में प्रयोग करते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, blind carbon copy. Next question आता है, हेल्प के लिए कौन सी शॉर्टकट की प्रयोग की जाती है? तो आपको पता होगा हेल्प के लिए हम F1 का प्रयोग करते हैं, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो सी हो जाएगा, हेल्प के लिए हम यूज करते हैं आपके F1 का। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, स्टार्ट मेन्यू करने के लिए हम शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। तो स्टार्ट मेन्यू के लिए हम दो शॉर्ट की यूज कर सकते हैं, या तो विंडो की या फिर कंट्रोल प्लस एस्केप। तो यहां पर हमें ऑप्शन में सी में दे रखा है कंट्रोल प्लस एस्केप, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एस्केप। नेक्स्ट आता है, एस एन एम पी का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो एस एन एम पी की अगर हम बात करें तो सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म होता है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, नेटवर्क मैनेजमेंट के लिए यूटिलाइज होगा आपका एस एन एम पी, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कैल्क में किसी फंक्शन को एंटर करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? तो कैल्क में अगर हम फंक्शन एंटर करना चाहते हैं तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस एफ टू का यूज करते हैं, क्योंकि कैल्क में फंक्शन की शॉर्ट की कंट्रोल प्लस एफ टू होती है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो डी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एफ टू। नेक्स्ट आता है, पीएमएसबीवाई में बीमा की अधिकतम राशि कितनी होती है? तो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ अधिकतम जो अमाउंट मिलता है क्लेम का वो दो लाख रुपए तक मिल सकता है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो बी हो जाएगा, टू लाख रुपीस। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन सेम रिपीट हुआ है बी यहाँ पर, तो इसका राइट आंसर तो आपको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसके बाद आपका, तो यूपीआई की अगर हम बात करें, यूपीआई द्वारा पैसे ट्रांसफर करने की अधिकतम सीमा क्या होती है? तो यूपीआई के द्वारा आप अधिकतम एक लाख रुपए तक का पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, जो कि अलग अलग बैंकों के आधार पर दिया जाता है। दस हजार से लेकर अधिकतम सीमा एक लाख रुपए तक रखी गई है, जो कि अलग अलग बैंक के आधार पर अलग अलग अमाउंट निश्चित हो सकता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर ए हो जाएगा आपका। नेक्स्ट आता है इसके बाद आपका क्वेश्चन, प्रॉक्सी सर्वर किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो प्रॉक्सी प्रॉक्सी जो सर्वर बनाया जाता है वो अनधिकृत उपयोगकर्ता के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने के लिए, वेब पेज के लिए के लिए ग्राहक अनुरोध को संसाधित करने के लिए, टीसीपी आईपी ही डी प्रदान करने के लिए, डेटाबेस एक्सेस के अनुरोध के लिए। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, अनधिकृत उपयोगकर्ता के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने के लिए आप प्रॉक्सी सर्वर का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कैल्क में फॉर्मेट सेल्स डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो फॉर्मेट सेल के लिए अगर हम कैल्क में यूज करते हैं तो कंट्रोल प्लस वन यूज करते हैं, और कंट्रोल वन प्रेस करते ही आपका फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स खुल के आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो बी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में कौन सी एक सेवा है जो हमें पृथ्वी का 360 दृश्य दिखाती है? तो अगर हम बात कर रहे हैं कि कौन सी ऐसी सेवा है जो हमें पृथ्वी का 360 दृश्य दिखाती है, तो उसका राइट आंसर होगा गूगल अर्थ। गूगल अर्थ के माध्यम से आप 360 एंगल तक दे सकते हैं, उसका व्यू कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में कौन सा एक सोशल नेटवर्किंग साइट है? सोशल नेटवर्किंग साइट की अगर हम बात करें, सॉरी नहीं है, तो यहाँ याहू जो है वो एक सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है, आपको पता ही होगा। फेसबुक भी होती है, ट्विटर भी होती है, इंस्टाग्राम भी है, तीनों की तीनों है, बस याहू नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में कौन सा एक समय में कथन को रूपांतरित और निष्पादित करता है? तो एक टाइम पर जो ट्रांसलेट कर सकता है या किसी भी हाई लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेज में, उसको हम बेसिकली इंटरप्रेटर कहते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। इंटरप्रेटर के माध्यम से हम किसी भी एक कथन को या एक सेंटेंस को, स्टेटमेंट को रूपांतरित कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। तो ये है आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिनको मैंने आपको व्यू कराया, जो काफी इंपॉर्टेंट मुझे लगे ट्रिपल सी एग्जामिनेशन के लिए। तो एग्जाम में जाने से पहले आप इनको वॉच जरूर करिएगा और ऑल द बेस्ट आपके एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि एग्जामिनेशन लगातार चल रहे हैं और आपका एग्जाम कब है मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर ट्रिपल सी में कोई भी डाउट या ओ लेवल में कोई भी डाउट आपको रहता है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। एट लास्ट में यही कहना चाहूंगा, thanks for watching my video, thank you.